नमस्कार श्वागत है आप सभी का आप देख रहे हैं इंडिया 24.07 लाइफ टीवी में आपके साथ पृतिक शावर्मा रुख करते हैं इस वक्त की एहम ख़ब रुखा विधान जबाद चुनाओं से पहले उत्यप्रदेश की योगी आदितिनाश शरकात नई जनसंख्या नीती लाने की तैयारी कर चुकी है। इस वक्त ज्राफ्ट तैयार किया जा रहा है जिसे अगस्त के दूसरे सब्ताह में पेश गिये जाने की उमीद है। इस प्रस्तावि लड़ने की मना ही होगी। इस पॉलिशी को लेकर राज्य विधियायोग ने 19 जुलाई तक आम जनता से राहे मांगी है। ऐसी चर्चा है कि ये कानून आगामी विधान सभाद चुनाओं की दिसापप लड़ सकता है। यूप विधियायोग के चेर्मैन आदित तिनात मित इतल ने बताया है कि जो भी कानून के लागू होने के बाद दो बच्चे के नियम का उलंगन करता है। उसे सरकार द्वारा प्रायोजित सभी कल्यानकारी योजनाओं के लाप से वंचित कर दिया जाएगा। वास्थानिय निकायों के लिए चुनाओं नहीं लड़ सकता। राजी शरकार के तहत सरकारी नौक्रियों के लिए आवेदन करने की योगी नहीं होगा। ऐसे लोगों को सरकारी नौकरी में प्रव मोशन भी नहीं मिलेगा। जाफ्च में आगी कहा गया है कि उसका राशनकार्ड चार सदस्च्यु तक सीमित होगा और वो किसी भी प्रक कि सरकारी सबसीडी भी नहीं ले सकेगा योपी सरकार में आलपशंख्या कल्यान मंत्री मोहशिन रजा ने कहा है कि राज में जनसंख्या पॉलिसी बहुत जरूरी है भारतियों जनता पार्टी मुशलमानों को टोपी से टाई तक की तरफ ले जाना चाहती है हमारी शरकार ने इस विसे पर जनता से भी राय मांगी है इसके बाद ही हम इस कानून को लाएंगे वही विपक्ष के रवये पर मोहशिन रजा ने कहा कि विपक्ष नहीं चाहता कि जनसंख्या नियंतर कानून बने और इसी मकसद से ओवैसी बहराई चा रहे है मैं उनसे कहना चाहता हूँ क पहले हैदराबाद और तेलंगाना को शंभाले और तुष्टी करण की राजनीती करना बंद करें प्रियम योगे के जनसंख्या को लेकर जागरुकता पहलाने का संथ समाज ने श्वागत किया है साथ ही ये भी कहा है कि धर्म को सिक्षित करने की ज़्यादा जरूरत है उनको सिक्षित कि ऐसा करना शंभा नहीं है और इंडिया सिया परस्नल लाबोर्ट की प्रवक्ता मौलाना याशू बबास ने कहा कि जनसंख्या नियंतर कानून सही है सब चाहते ही कि जनसंख्या पर नियंतर हो लेकिन खास तोर से किसी मजहब को टार्गेट करकि अगर यह ऐसा मुम्किन नहीं है ऐसा नहीं है कि किसी के हाँ दो या चार बच्चे नहीं सिर्फ मुसल्मानों की ही ज्यादा बच्चे हैं अगर खाली मुशल्मानों को टार्गेट किया जा रहा है तो यह गलत है मैं इसका पुर्जोर विरोत करता हूँ वही कॉंग्रेस प्रवक्ता सुरेंद्र राजपूद भी पीछे नहीं रहे उनका कहना है कि प्रदेश में जनसंख्या नियंत्रक की बात हो अपराग नियंत्रक की बात हो और सम्मुद्दे है लेकिन भारतिये जनता nowadays को सदन में बात करनी चाहिए सब के विचार वेमर्ज से बात करनी चाहिए ना की हेडल